नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel everyday inspiration में।
दोस्तों, भस्म की महिमा अद्भुत है, क्योंकि स्वयं bholenath इसे अपने शरीर पर मलते हैं। हमने bholenath को कभी देखा नहीं है, लेकिन हमारे मन मंदिर में bholenath की जो छवि है वह भस्म के बिना अधूरी है। जहाँ पर सभी देवी देवता ऊंचे वस्त्र और अलंकार से सुशोभित होते हैं, रंग बिरंगी फूल और फल से प्रसन्न होते हैं, वहाँ पर हमारे mahadev धतूरा और आंकड़े जैसे विषैली वनस्पति के फूलों और फलों से प्रसन्न होते हैं और rudraksha, भस्म तथा सर्पों से अपना श्रृंगार करते हैं। लेकिन इस बात में उतनी ही सच्चाई है दोस्तों कि उनका ये श्रृंगार हम bholenath के भक्तों को मंत्रमुग्ध कर देता है। ये श्रृंगार उनके रूप में चार चांद लगा देता है। पुराण के अनुसार भगवान shiv ने अपने तन पे जो भस्म लगाई थी वह उनकी पत्नी सती की चिता की भस्म थी, जो कि अपने पिता द्वारा भगवान shiv के अपमान से आहत हो वहाँ हो रहे यज्ञ के हवन कुंड में कूद गई थी। शिवजी को जब पता चला तो वो बहुत बेचैन हो गए। जलते कुंड से सती के शरीर को निकालकर शोकाकुल होकर ब्रह्मांड में घूमते रहे। उनके क्रोध और बेचैनी से सृष्टि खतरे में पड़ गई। तब भगवान श्रीहरि ने देवी सती के शरीर को छिन्न छिन्न कर दिया। जहाँ जहाँ उनके अंग गिरे वहाँ शक्तिपीठों की स्थापना हुई। पुराण में ये भी कहा गया है कि सती दहन के बाद bholenath शोकाकुल होकर ब्रह्मांड में घूम रहे थे, तब श्रीहरि ने सती के शरीर को भस्म में परिवर्तित कर दिया। शिवजी ने विरह की अग्नि में भस्म को ही माता सती की अंतिम निशानी के तौर पर अपने तन पर लगा लिया। विज्ञान भी कहता है कि भस्म शरीर पर लगाने से वह कीटाणुओं से तो रक्षा करता ही है, बल्कि इसे शरीर पर लगाने से ठंड और गर्मी से भी रक्षा मिलती है। मच्छर, खटमल आदि जीव भी भस्म रमे शरीर से दूर रहते हैं। भस्म लगाने से मस्तिष्क शांत रहता है, भस्म लगाने से मन एकाग्र रहता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात सबसे महत्वपूर्ण बात ये है दोस्तों, mahadev के भक्त जब भस्म को अपने माथे पर लगाते हैं तो ऐसा लगता है कि हमसे ज़्यादा भाग्यशाली दूसरा कोई है ही नहीं। दोस्तों, शिवलीला अमृत में बताया गया है कि स्वयं bholenath ने सभी देवतागण, असुर, शिवगण, ऋषि मुनि, किन्नर सभी के समक्ष कहा था कि गोमय जलाकर जो राख बनती है वही राख भस्म के लिए सर्वोत्तम है। भस्म को अंगूठे और अनामिका के बीच लेकर भौहें के बीच में जिसे आज्ञा चक्र कहा जाता है, गले के गड्ढे में जिसे विशुद्धि चक्र कहा जाता है और छाती के मध्य में जिसे अनाहत चक्र के नाम से जाना जाता है, वहाँ लगाया जाता है। इन बिंदुओं पर विभूति ज़रूर लगानी चाहिए। इन खास बिंदुओं का जिक्र इसलिए किया गया है क्योंकि विभूति इन्हें अधिक संवेदनशील बनाती है। गोमय से बनी भस्म तो हम bholenath के भक्तों के लिए है, लेकिन हम सभी mahadev के भक्त जानते हैं कि bholenath तो चिता भस्म अपने शरीर पर मलते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं किसकी चिता की भस्म वह अपने शरीर पर लगाते हैं? दोस्तों, शिवलीला अमृत में बताया गया है कि देवों के देव mahadev अपने भक्तों की चिता भस्म अपने शरीर पर मलते हैं और अपने भक्तों के मुंडों की माला पिरो कर अपने गले में धारण करते हैं, जो कि हम भक्तों के लिए बेहद ही सौभाग्य की बात है। अगर आप भी मेरी बात से सहमत है, अगर आप भी bholenath के भक्त हैं और आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।